दोस्तो आज हम आपको बताएंगे वजन कम करने के बहुत ही आसान से घरेलों नुस्खे जिनको करने से दुगनी तेजी से वजन कम होने लगता है काफी लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं लेकिन यह चाय बहुत ज़्यादा फायदे मंद आपके शरीड के लिए होती है इससे आपका वजन तो कम होता ही है और इसके साथ ही आपको और भी कई ज़्यादा फायदे मिलते हैं महिलाओ के लिए तो यह चाय बहुत ज़्यादा फाइदे मंद होती है उनकी शारेरिक परेशानियों को दूर करने के लिए भी यह बहुत ज़्यादा फाइदे मंद है इसके साथ ही वजन गम करने में यह चाय बहुत ज़्यादा रामबान है और अस्तमा रोगियों के लिए भी इस चाय के बहुत यदिक फायदे हैं लेकिन दोस्तों जब भी आप खाना खाते हैं तो अपना खाना खाने से पहले आदा गंटा पहले आपको यह चाय पीनी है किस परकार आपको यह बनानी है कुण सी चीजों का इस्तेमाल करना है और किस परकार आप इसका भरपूर फायदा उठा सकते हैं आईए जानते हैं आपने अब तक कई तरह की चाय के बारे में सुना होगा लेकिन काफी लोग अजवाइन की चाय के बारे में नहीं जानते हैं और उसके कितने ज़्यादा फाइदे आपके शरीर को मिलते हैं उस बारे में भी नहीं जानते हैं किस प्रकार इसका इस्तेमाल करने से वजन कम होने लगता है वह भी दुगनी तेजी से तो आईए जानते हैं आजवाइन बहुत पुराने समय से हर घर में खाना बनाने के लिए इस्तेमाल होता आया है सेह संबंदी अनेक फायदों से भरपूर आजवाइन की चाय एंटियोक्सिडेंट का भैतर स्रोत मानी जाती है इसे बनाने के लिए दो कब पानी आपको लेना है और उसमें थोड़ा सा आजवाइन डाल कर 15 मिनट तक उबाल लेना है और फिर इस पानी को छान कर आप अपने लिए रख सकते हैं इसको आप आराम से चाय की तरह पी सकते हैं यह चाय आपके शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फैदेमंद होती है जब भी आप खाना खाते हैं तो उसके आदा गंटा पहले आपको यह चाय पीनी है ऐसा करने से आपको बहुत ज़्यादा भूक नहीं लगती है और आपको फैट लोस में भी बहुत ज़्यादा मदद मिलने लगती है इसके साथ ही इसके और भी अधिक फैदे होते हैं जैसे अस्तमा के लिए अजवाइन की चाय के धुएं में सांस लेने से ही नाक का रास्ता साफ हो जाता है और शहद की मिठास के साथ अजवाइन की चाय बनाकर गर्मा गर्म पीने से अस्तमा अटेक भी तुरंत बंद हो जाता है और उसमें तुरंत लाम मिलता है इसका नियमिस सेवन करने से अस्तमा रोगी को बहुत अधिक फायदे मिलते हैं दूसरा इसका फायदा है महिलाओ की परिशानी के लिए यह पीरियट्स की वजह से होने वाले दर्द को अराम पोचाता है इसके अलावा सभी तरह के इंफेक्शन को भी यह दूर करता है दिल और दिमाग के लिए भी यह बहुत जादा फायदे मंद होता है अजवाइन की चा ऐसे दिमाग के टिमर को रोकने में भी बहुत अधिक फायदा मिलता है लेकिन दोस्तों जब भी आप खाना खाते हैं तो अपने खाना खाने के आदा गंटा पहले आपको यह चाह पीनी है ऐसा करने से आपका वजन तो कम होता ही है इसके साथ ही आपका पाचन भी बहुत अ दिक फायदे मिलने लगेंगे आशा करता हूं दोस्तों आपको अमारी जानकारी पसंद आई होगी तो आजसे जूड़ी हुई जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करना ना भूलें और सबस्क्राइब बटन के पास बेल बटन दबाना न बुलें दोस्तों जिससे सभी लोग इस जानगारी को प्राप्त करके अपने जीवन में फाइदा उठा सकें धन्यवाद दोस्तों